सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS class 12th के अंतर्गत जो चित्रकला विषय है, ठीक है, तो इस विषय के हम जो है चैप्टर नंबर 11 पढ़ेंगे। मैंने चैप्टर, ये सारे चैप्टर मैंने पढ़ा दिए हैं 10 तक, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, सिक्स, एट्थ और टेन, ये चैप्टर मैंने पढ़ा दिए हैं। तो ये अपने जो है आपके सार्वजनिक परीक्षा में पूछे जाएंगे, यानी मेन एग्जाम के अंतर्गत आने वाले हैं। बाकी के जो चैप्टर है वो आपके जो है tma में आ चुके हैं, ये tma में आएंगे। तो ये tma वाले चैप्टर आपको नहीं पढ़ने हैं क्योंकि उनसे क्वेश्चन आपके मेन एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। तो यहाँ तक मैंने चैप्टर पढ़ा दिया है। अब अपन चैप्टर नंबर 11 पढ़ेंगे, समकालीन कला एवं कलाकार। तो पढ़ते हैं चैप्टर को। चैप्टर नंबर 11 देखते हैं, समकालीन कला एवं कलाकार। पिछले अध्याय में हम कंपनी शैली चित्र ये चित्र शैली के बारे में जान चुके हैं। कंपनी शैली का जो चित्र शैली है उसके बारे में पिछले पार्ट में हमने पढ़ा था। प्रस्तुत पाठ में हम समकालीन कला एवं कलाकारों के बारे में जानेंगे। 20वीं सदी एवं उसके बाद की समकालीन भारतीय कला में बहुत वैविध्य है, यानी कि 20वीं सदी है और उसके बाद की जो समकालीन भारतीय कला है उसमें बहुत ज़्यादा भिन्नता है। वैविध्य का मतलब होता है भिन्नता। इस समय में कला राज दरबारों एवं शाही परिवारों से निकलकर आम आदमी के जीवन में प्रवेश कर रही थी, जो सीधे तौर पर भारत की प्राचीन संस्कृति से प्रेरित थे। देखो, कंपनी शैली तक जो क-, जो कला है वो उस समय राज दरबारों में शाही परिवारों के अंतर्गत ही कलाकार जो है उनके ही चित्र बनाते थे, ठीक है, उनसे संबंधित चित्र है या उनके कहने पर चित्र बनाते थे। लेकिन अब जो कला है वो आम जनता तक भी पहुंच गई। आम जनता भी अपने जीवन से संबंधित चित्र बनाने लगे, कलाकार उनमें से भी उभर के सामने आए। 20वीं सदी ईस्वी के आरंभ में कुछ भारतीय चित्रकारों ने नए विषयों पर चित्र बनाए जो प्राचीन भारतीय संस्कृति से प्रेरित थे। ऐसे ही वातावरण में त्रावणकोर राज्य से राजा रवि वर्मा जैसे महान चित्रकार का उदय हुआ। आज तक उनके बनाए चित्रों के प्रति लोगों का आकर्षण बना हुआ है। उन्होंने पुराने महाकाव्यों जैसे कि रामायण, महाभारत पर आधारित चित्र बनाए। तो राजा रवि वर्मा जो एक कलाकार है, चित्रकार है, उन्होंने अधिकतर चित्र किस पर बनाए? जो हमारे पुराने महाकाव्य थे जैसे कि रामायण है, महाभारत है आदि पर उन्होंने चित्र बनाए। ये चित्र पाश्चात्य चित्रकला से भी प्रभावित थे। पाश्चात्य चित्रकला यानी कि जो पश्चिमी देश है उससे वहाँ की जो चित्रकला की शैलियाँ है उससे प्रभावित थे। चित्रकला के प्रति उनके लगन उन्हें यूरोप ले गई, जहाँ उन्होंने तेल रंगों से चित्रकारी सीखी। तो यूरोप से उन्होंने तेल रंग से कैसे चित्रकारी करते वो सीखा। आज भी उनके बनाए हुए देवी देवताओं के चित्र लोगों को मोहित करते हैं। कुछ साहसी चित्रकारों के आने से भारतीय चित्रकला के परिदृश्य का चेहरा ही बदल गया। इनमें पश्चिमी बंगाल के अरविंदनाथ टैगोर एवं नंदीलाल बोस प्रमुख थे। तो उसके बाद में कुछ और चित्रकार आए जैसे कि अरविंदनाथ टैगोर एवं नंदीलाल बोस, जिन्होंने अपनी निजी शैली विकसित कर बंगाल स्कूल की स्थापना की। उनका अनुसरण कुछ अन्य चित्रकारों जैसे कि शारदा उकील, चुगताई और असित हालदार आदि ने किया। ऐसे समय में जबकि बंगाल स्कूल देश के अन्य भागों में अपना प्रभाव फैला रहा था, तभी हंगरी में जन्मी फ्रांस में कला शिक्षा पाई भारतीय चित्रकला चित्रकार भारतीय चित्रकार अमृता शेरगिल ने कला जगत में कदम रखा। रविंद्रनाथ टैगोर अपनी निजी कला शैली का विकास कर रहे थे। जामिनी रॉय कालीघाट पर आधारित आधुनिक चित्र शैली, आधुनिक चित्रण शैली में चित्र बना रहे थे। इसके बाद उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में कोलकाता में भारतीय आधुनिक चित्रकारों के पहले समूह, जिसे कला कलकत्ता ग्रुप कहा गया, की स्थापना हुई। तो कलकत्ता ग्रुप की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तैंतालीस में। इस समूह के प्रमुख सदस्यों में मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता एवं चित्रकार परितोष सेन, गोपाल घोष, निरोडे मजुमदार एवं जैनु जैनुल आबदीन थे। प्रगतिशील चित्रकारों के एक अन्य समूह में भी इस समय में अपनी कला प्रतिभा का प्रदर्शन किया। भूदृश्य, प्रकृति एवं छवि चित्र छवि चित्र अथवा व्यक्ति चित्र आदि इन चित्रकारों के विषय थे। इन चित्रकारों ने आने वाले भारत भारत समय में भारतीय चित्रकला को नया अर्थ दिया। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप में अनेक प्रसिद्ध चित्रकार जैसे कि एम एफ हुसैन, सैयद हैदर रजा, फ्रांसीसी न्यूट नद सूजा, हरिअम्बा दास गाडे, कृष्णा जी हावलाजी आदि आरा, कृष्णा जी हावला जी आरा आदि इनके सदस्य थे, जिन्होंने अपनी पहली सामूहिक प्रदर्शनी उन्नीस सौ सैंतालीस में आयोजित की। लक्ष्मण बाई लक्ष्मण पाई, कैथी लेंगेजर, कृष्णा कृष्ण खन्ना, सदानंद बाकरे, D G Kulkarni, A A Amelkar, Tyeb Mehta, Keku Gandhi एवं मनीष डे आदि ने इस समूह में बाद में प्रवेश किया। दक्षिण भारत में K C S S Panikkar, A V Srinivasulu, D P Roy Chowdhury के शिष्यों ने स्वयं को स्थापित किया। आज अनेक भारतीय चित्रकार महान कलाकृतियों का सृजन कर रहे हैं तथा उन्हें भारत एवं विदेशों में प्रदर्शित कर रहे हैं। अधिकांश भारतीय चित्रों को विदेशी ग्राहक बनकर खरीद रहे हैं। तो अधिकांश भारतीय चित्रों को कौन खरीद रहे हैं? विदेशी ग्राहक खरीद रहे हैं। भारतीय कला का अनूठापन आज भी उसकी समृद्ध विरासत में निहित है। तो देखो, इस पाठ को पढ़ने के उद्देश्य क्या है वो हम देखते हैं। भारतीय समकालीन कला के उद्भव एवं विकास के बारे में लिख सकेंगे। प्रथित सम, समकालीन कलाकारों की कलाकृतियों को पहचान कर प्रस्तुत कर सकेंगे। पठित चित्रों के शीर्षक लिख सकेंगे। पठित कलाकारों के योगदान के बारे में लिख सकेंगे। अब देखते हैं राजा रवि वर्मा। तो राजा रवि वर्मा ने कौन कौन से चित्र बनाए? आज अनेक कलाकार अपनी कलाकृतियों का प्रदर्शन देश विदेश में कर रहे हैं। अधिकतर भारतीय चित्रकृतियों को विदेश में खरीदार मिले हैं। आज भी भारतीय चित्रकारी का विशिष्ट इस बात में है कि वह समृद्ध भारतीय संस्कृति पर आधारित है। बुनियादी सूचना, तो राजा रवि वर्मा की जो कविता है उसकी बुनियादी सॉरी राजा रवि वर्मा की जो चित्र है उसकी बुनियादी सूचना है। राजा रवि वर्मा का जन्म उनतीस अप्रैल अट्ठारह सौ अड़तालीस को दक्षिण भारतीय राज्य केरल के एक छोटे से नगर कलीमनूर के शाही महल में हुआ था। पाँच वर्ष की अल्पायु में ही उन्होंने अपने घर की दीवारों को पशुओं और दैनिक जीवन के कार्यकलापों विषय चित्रों से भर दिया था। अपनी शिक्षा में इन आरंभिक वर्षों में ही उन्हें चित्रकारी में अनेक माध्यमों और तकनीकों को सीखने एवं उनमें कार्य करने के अवसर प्राप्त हुए। तो उन्होंने पाँच वर्ष की आयु में ही जो है कुछ नई नई चीज़ें सीख ली थी, जैसे कि पशु और दैनिक जीवन से संबंधित क्रियाकलापों के चित्र वो बनाने लगे थे और कुछ तकनीकें भी उन्होंने सीखी थी।
बाद के वर्षों में उन्होंने अपना समय मैसूर, बड़ौदा एवं देश के अन्य भागों में बिताया, जिससे उन्हें अपनी कला प्रतिभा चमकाने और एक परिपूर्ण चित्रकार के रूप में प्रतिष्ठा प्रतिष्ठित होने में सहायता मिली। उनकी कला प्रतिभा को ब्रिटिश साम्राज्य एवं अनेक भारतीय महाराजाओं ने पहचाना और सराहा। राजा रवि वर्मा अपनी सफलता का श्रेय अपने विविध विधिवत प्रशिक्षण को देते हैं। वो राजा रवि वर्मा जो है वो ये कहते हैं कि उनको जो जितनी भी सफलता मिली है उसकी सफलता का श्रेय क्या है, आ, वो सारा सारा जो श्रेय है वो विधिवत प्रशिक्षण, यानी उन्होंने विधिवत तरीके से प्रशिक्षण लिया, ट्रेनिंग ली, जो कि उन्हें पहले तंजावुर की पारंपरिक कला में और बाद में यूरोपीय कला में मिला। रवि वर्मा तेल रंग की मोटी परत से उभर कर चमकदार आभूषण, जरी के काम के टेक्सचर एवं शरीर की त्वचा की मंद एवं कोमल छटाओं का सृजन करते थे। उन्होंने चित्रण हेतु संस्कृति साहित्य से भावपूर्ण एवं हृदय को छू लेने वाली कहानियाँ एवं घटनाएं बहुत ही बुद्धिमत्ता से चुनी। उनके मिथकीय पात्रों के चित्रण ने भारतीय जनमानस की कल्पना को छू लिया था। मिथकीय पात्र, उन्होंने कुछ काल्पनिक पात्र बनाए थे जिन्होंने भारतीय जनमानस को छुआ। उनके बनाए चित्र आज भी भारत में लोकप्रिय हैं। वे अपने यथार्थ चित्रण एवं कोमल रंग छटाओं में प्रयोग कर हेतु जाने जाते हैं। छवि चित्र छवि चित्र आधारित संयोजन के अतिरिक्त उन्होंने भारतीय मिथकों एवं किंवदंतियों पर आधारित चित्र जैसे कि नल दमयंती, शांतनु और गंगा, राधा एवं माधव, अर्जुन और सुभद्रा, विश्वामित्र मेनका, सीता स्वयंवर, युवा भारत एवं सिंह समूह, श्री कृष्ण जन्म, कीचक कीचक्र कीचक एवं से सैरंध्री आदि को अपने कौशल से एक नया रूप प्रदान किया। तो देखो इन्होंने जो भी है पौराणिक कथाएं हैं, कहानियाँ हैं, जैसे कि पौराणिक जो अपने ग्रंथ है, महाभारत है, रामायण है, उसके आधार पर उन्होंने चित्र बनाए थे। उनके चित्रों में विश्व में कला प्रेमियों का ध्यान भारतीय कला की ओर खींचा। दो अक्टूबर उन्नीस सौ छह को राजा रवि वर्मा ने अपने जीवन की अंतिम सांस ली। तो इस तरह से देखो ये एक चित्र है, ये बनाया हुआ है, सुभद्रा हरण का चित्र है। तो ये राजा रवि वर्मा द्वारा बनाया हुआ चित्र है। सुभद्रा हरण शीर्षक है इस चित्र का नाम है सुभद्रा हरण। चित्रकार है राजा रवि वर्मा। काल है उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी। माध्यम है कैनवास और पर तेल रंग, तो कैनवास पर तेल रंग किया गया है। माप है तीन सौ तीस इंच इंटू फिफ्टी नाइन इंच। संग्रह महाराजा फतेह सिंह संग्रहालय वडोदरा गुजरात में रखा गया है। तो महाराजा फतेह सिंह का जो संग्रहालय है वडोदरा के अंदर गुजरात में, वहाँ पर ये चित्र रखा गया है। अभी चित्र के बारे में सामान्य विवरण देखते हैं हम। सुभद्रा हरण नामक इस चित्र में अर्जुन सन्यासी के वेश में सुभद्रा के साथ खड़े थे। यह चित्र महाभारत से लिया गए कथानक पर आधारित है। सुभद्रा वासुदेव और रोहिणी की इकलौती पुत्री थी। तो सुभद्रा कौन थी? वासुदेव और रोहिणी की इकलौती पुत्री थी।
सन्यासी वेश में अर्जुन सुभद्रा को गले लगाना चाह रहा है और सुभद्रा लोक लाज के कारण उससे बचने की कोशिश कर रही है। चित्र में राजा रवि वर्मा ने तेल रंग की मोटी परत की सहायता से चमकदार एवं उभरे हुए आभूषण, जरी के काम का टेक्सचर तथा त्वचा के रंग की मंद छटाएँ चित्रित की है। उन्होंने बड़ी होशियारी से इस क्षण को चतुरता से ये चतुराई से चित्रित करते हुए एक और जंगल, दूसरी ओर सन्यासी के आसन को पृष्ठभूमि में दर्शाया है। यानी पीछे के तरफ हम देखेंगे तो एक तरफ तो क्या है, जो है जंगल है, दूसरी तरफ सन्यासी की आसन है। देखिए चित्र में सन्यासी का आसन है, जंगल है, तो ये देखो ये है, ये जंगल पीछे दिखाया जा रहा है, ठीक है, और साथ में देखो सन्यासी का आसन भी यहाँ पर दिखाया जा रहा है। और ये जो है सन्यासी के वेश में कौन है, कृष्ण अर्जुन है। सन्यासी का आसन दो पशु पशु चरम से सुसज्जित है, एक बैठने हेतु एक दूसरा छाया देने के लिए। संपूर्ण चित्र में एक ऐसी समरसता है जिसे ऐसे एक सामान्य चित्र संयोजन से यादगार कलाकृति बना दिया है। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न है कि राजा रवि वर्मा का जन्म कहाँ हुआ, राजा रवि वर्मा अपनी सफलता का श्रेय किसे देते हैं, तो उन्होंने बताया था कि विधिवत जो प्रशिक्षण उन्होंने प्राप्त किया था उनको वो श्रेय देते हैं। सुभद्रा हरण किस महाकाव्य पर आधारित है, तो सुभद्रा जो हरण है वो महाभारत पर आधारित है। सुभद्रा हरण में अर्जुन को किस वेश में दर्शाया गया है, तो सुभद्रा हरण में हमने देखा अभी पढ़ा कि अर्जुन को सन्यासी वेश में दर्शाया गया है। अगला प्रश्न, अगला पॉइंट है अविनींद्र अवनींद्रनाथ टैगोर। तो अवनींद्रनाथ टैगोर की जो है कुछ चित्र है वो हम देखेंगे। आइए अब एक नए समकालीन कलाकार अवनींद्रनाथ टैगोर के बारे में जानें। बुनियादी सूचना, बंगाल की समकालीन भारतीय चित्रकला में अवनींद्रनाथ का योगदान अति महत्वपूर्ण है। उनका जन्म सात अगस्त अठारह सौ इकहत्तर में कोलकाता के जोड़ासंको स्थित टैगोर के पारिवारिक घर में हुआ था। उनका लालन पालन एक सृजनशील परिवार के विचारशील वातावरण में हुआ था। उनकी शिक्षा कलकत्ता के संस्कृत महाविद्यालय में हुई, परंतु उन्होंने चित्रकला की शिक्षा ब्रिटिश एवं इटालियन शिक्षकों से निजी तौर पर ली थी। तो देखो वो कलकत्ता के संस्कृत महाविद्यालय में पढ़ रहे थे, लेकिन चित्रकला की जो शिक्षा है उन्होंने निजी तौर पर यानी प्राइवेट रूप से उन्होंने ब्रिटिश एवं इटालियन इटालियन शिक्षकों से ली थी। ईवी हेवे ने उन्हें यूरोपीय प्रभाव से चित्र प्रभाव से निकालने में सहायता की और उनका ध्यान मुगल एवं राजपूत शैलियों की ओर खींचा। उनके द्वारा बना बाद में बनाए चित्रों में ये प्रभाव परिलक्षित होते हैं। अरविंद अविंद्रनाथ के चित्रों की प्रदर्शनी 1913 में लंदन और पेरिस में आयोजित की गई। उसके बाद 1919 में जापान में भी एक अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी का आयोजित किया गया। उनके बनाए 500 से भी अधिक चित्र जोड़ा संको कोलकाता की रविंद्र भारतीय सोसाइटी में संग्रह में है। उनकी बनाई कलाकृतियों को राष्ट्रीय कला धरोहर घोषित किया गया है। भारतीय कला को समृद्ध करने की अविंद्रनाथ की आंतरिक इच्छा को स्वामी स्वामी विवेकानंद के साथ जापान से भारत आए जापानी चित्रकार एवं कला विवेचक ओकाकुर ने भी प्रेरित किया। तो ओकाकुर जो है, जो कि स्वामी विवेकानंद के साथ जापान से भारत आए थे, उन्होंने भी अविंद्रनाथ का साथ दिया। ओकाकुर का विश्वास था कि किसी राष्ट्र की आत्मा उसी कला में व्यक्त होती है। उनकी नज़र में यहाँ यह यही बात पूरे एशिया महाद्वीप को एक सूत्र में बांधती है। बाद में अविंद्रनाथ अवनींद्रनाथ ने दो अन्य जापानी कलाकारों योकोयामा एवं हिशिदा के मार्गदर्शन में जापानी कला का अध्ययन किया। उनके बने चित्रों दिवाली एवं the Siddhas of the upper air में जापानी प्रभाव साफ दिखाई देता है। कोलकाता के government school of arts and craft में अवनींद्रनाथ कार्यकाल कार्यकाल के दौरान कई बदलाव आए। उन्होंने विद्यालय की दीवारों पर चित्रित यूरोपीय चित्रों को हटवा कर उनके स्थान पर मुगल एवं राजपूत शैली के चित्र लगवाए। उन्होंने एक नया ललित कला संकाय आरंभ कराया और वहाँ भारत भर के अनेक प्रसिद्ध कलाकारों को आमंत्रित किया। इस प्रकार उन्होंने अपने विद्यार्थियों को विभिन्न कलाकारों से मिलने का अवसर प्रदान किया। उन्होंने भी उन्होंने सभी विद्यार्थियों के लिए स्टेंसिल कटिंग एवं ओरिगामी जैसे विषय पढ़ाना अनिवार्य कर दिया। तो इस तरह देखो उनके ये चित्र है, है ना, जसनीन एंड का ये चित्र है, ये उनको द्वारा बनाया गया है। 1907 में उन्होंने Indian society of oriental arts की स्थापना की तथा एक विशिष्ट चित्रण शैली का विकास किया जो बंगाल स्कूल के नाम से जानी जाती है। तो देखो आपको ये याद रखना है कि उन्होंने जैसे कि Indian society of oriental arts की स्थापना किसने की थी, ये आपके एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, है ना, या कब की थी। इस स्कूल में बंगाल के पुनर्जागरण आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनके मार्गदर्शन में चित्रकारों की एक नई पीढ़ी तैयार हुई जिसमें नंदलाल बोस, आशित हालदार, एस एन गुप्ता एवं अन्य शामिल थे। उनके बनाए कुछ प्रसिद्ध चित्र है जश्न एंड भारत माता एवं द पासिंग ऑफ शाहजहाँ आदि। अरविंद नाथ टैगोर भारतीय आधुनिक कला के पितामह कहे जाते हैं। तो अब प्रश्न पूछा जाएगा कि आधुनिक भारतीय भारतीय आधुनिक कला के पितामह किसे कहा जाता है, तो उत्तर आएगा अविंद्र नाथ। उनका स्वर्गवास उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। अब देखो ये जो चित्र दे रखा है जर्नी जर्नीस एंड का, ये जो चित्र है इसके बारे में हम जानेंगे, ये है ना। शीर्षक जर्नीस एंड, माध्यम है जल रंग, वास तकनीक, चित्रकार चित्रकार जो है अवनींद्र नाथ टैगोर, काल है उन्नीस सौ तेरह में चित्र बना था। अभी कहाँ है, संग्रहालय है national gallery of modern art New Delhi में ये रखा गया है। माप है इसके इक्कीस इंटू पंद्रह सेंटीमीटर, तो इसकी लंबाई चौड़ाई दे रखी है। सामान्य विवरण, अवनींद्रनाथ टैगोर ने भारतीय टेम्परा तकनीकी और तकनीक और जापानी जलरंग पद्धति को मिलाकर एक नई तकनीक को जन्म दिया जिसे वास तकनीक कहा जाता है। अब देखो पूछा जाएगा वास तकनीक किसे कहते हैं, तो जापानी और भारतीय टेम्परा तकनीक और जापानी जलरंग पद्धति को मिलाकर जो नई तकनीक बनी उसको ही वॉश तकनीक कहा जाता है। उन्होंने एक रहस्यमय चित्रण शैली भी विकसित की जिसे मंद प्रकाश वाली पृष्ठभूमि में लंबोत्तरी व ललायत लयात्मक आकृतियाँ चित्रित की जाती है। प्रस्तुत चित्र में अवनींद्रनाथ टैगोर ने एक मरते हुए ऊँट की जीवन यात्रा के अंत को दर्शाने हेतु रूपक के तौर पर चित्रित किया है। संभवतः यहाँ जीवन की तुलना एक आदमी की यात्रा से की गई है। दृश्य संध्याकाल की हल्की धूप में नहाया हुआ है।
ऊँट की गिरती हुई आकृति गहन अवसाद में है, जिससे, जिसके द्वारा कलाकार जीवन के क्रूर अंतिम क्षणों की वास्तविकता को दर्शाता, दर्शाया, दर्शाना चाहता है। ऊँट के गले में, ऊँट के अगले पैर, उनकी जमीन को छूती गर्दन उसकी अभिव्यंजनात्मक मुद्रा को और अधिक प्रभावी बना रही है। चित्रकार ने लाल, पीली एवं धूसर रंग छटाओं का प्रयोग कर इस चित्र का संयोजन को बहुत ही संवेदनशीलता से चित्रित किया है। इस चित्र के चित्रण में मुगल एवं राजपूत प्रभाव स्पष्ट है। तो मुगल और राजपूत शैली इसमें दिखाई देती है। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न है कि अवनींद्रनाथ टैगोर के जन्म स्थान का नाम बताइए। तो उनका जन्म कहाँ हुआ था? उनका जन्म होता जासांग को कोलकाता में जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, सुभद्र हरण चित्र का माध्यम है, तो इसका आंसर आएगा पेस्टल रंग। अगला पॉइंट है जामिनी रॉय। तो जामिनी रॉय द्वारा लिखी गई जो बनाई गई जो चित्र है उसके बारे में जानेंगे। जामिनी रॉय, आइए अब एक और प्रसिद्ध समकालीन कला जामिनी रॉय के बारे में जानें। बुनियादी सूचना, जामिनी रॉय बीसवीं सदी के महान चित्रकारों में से एक थे। उनका जन्म अठारह सौ सत्तासी में बंगाल के बांकुरा जिले में बोलातोर गांव के एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। सोलह वर्ष आयु में उन्हें कोलकाता में गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट्स में पढ़ने के लिए भेज दिया गया। तो उन्होंने कोलकाता में सोलह वर्ष की आयु में गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट्स में भेजा गया। उन्हें शीघ्र ही यह एहसास हो गया कि उन्हें अपनी संस्कृति से ही प्रेरणा लेनी चाहिए। अतः उन्होंने जीवन ग्रामीण लोग, उन्होंने क्या किया, जीवंत ग्रामीण लोग एवं आदिवासी कला की ओर रुचि दिखाई। वे सबसे ज़्यादा बांकुरा के मिट्टी के खिलौने एवं कालीघाट पर चित्रों से प्रभावित हुए। उन्होंने मिट्टी के रंग तैयार किए। उन्होंने क्या किया, मिट्टी में जो रंग मिला के मिट्टी के रंग उन्होंने तैयार किए। उन्हें इमली की गोंद में या अंडे की सफ़ेदी में मिलाकर प्रयोग किया। जामिनी रॉय ने पारंपरिक टेम्परा तकनीक का प्रयोग किया। कैनवास तैयार करने हेतु वे गाय के गोबर का प्रयोग करते थे। उनका बुनियादी लक्ष्य पुरानी पीढ़ी के लोगों के जीवन में निहित सादगी रेखांकित करना था। भारतीय कला को अपनी निजी पहचान देने एवं समाज के अधिकतम लोगों तक कला को पहुंचाने के लिए उन्होंने अथक प्रयास किए। जामिनी राय के बनाए चित्र संथाल ढोल वादक, लोहार, कृष्ण बलराम एवं स्त्री चित्र जैसे राधा, गोपिया, पुजारिन, बिल्ली, बाघ एवं सवार रानी, माँ और बच्चा अत्यंत अत्यंत लोकप्रिय है। तो अगर पूछा जाए जामिनी राय के प्रसिद्ध चित्र कौन कौन से, तो आपको ये नाम याद रखने, इस तरह से आपको नाम ये इनके याद आपको रखने पड़ेंगे कि ये इनके प्रसिद्ध चित्र है। उनके चित्र अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनियों में प्रदर्शित किए गए अतः तथा विश्व के अनेक निजी एवं सार्वजनिक संग्रहालयों में संग्रहित हैं, जिनमें लंदन का विक्टोरिया एवं अल्बर्ट म्यूजियम प्रमुख है। उन्होंने अपने जीवन का अधिकांश भाग कोलकाता में कार्य करते हुए व्यतीत किया। उन्नीस सौ चौंतीस में उन्हें अखिल भारतीय प्रदर्शनी में वायसराय गोल्ड मेडल को सम, से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार द्वारा उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। पिचासी वर्ष की आयु में उनका निधन उन्नीस सौ बहत्तर में कोलकाता में हुआ।
अब उनका एक चित्र है जिसका शीर्षक है मदर एंड चाइल्ड, माध्यम है कैनवास पर टेम्परा, चित्रकार है जोमिनी रॉय, काल है 1940 ईस्वी में, संग्रह है National Gallery of Modern Art New Delhi, माप है और ये इसका माप दे रखा है 46.5 इंटू 116.5 सेंटीमीटर। अब देखो ये है माँ और बच्चे का चित्र यहाँ पर दे रखा है, मदर एंड चाइल्ड का सामान्य विवरण चित्र के बारे में बता रखा है। जोमिनी राय ने अपनी निजी चित्रण शैली विकसित की जो बंगाल के लोक कला पर आधारित थे। वे अपने अपने लिए मिट्टी के रंग स्वयं ही तैयार करते थे। स्लेटी रंग के लिए वे नदी की गाद, लाल रंग के लिए सिंदूर तथा सफ़ेद रंग के लिए चूने का प्रयोग करते थे। काला रंग में रंग वे काजल से तैयार कर प्रयोग कर में लाते थे। उनके चित्रों में रेखाओं का कम से कम प्रयोग, रेखांकन में अति सादगी का तथा संयोजन ठोस है। उनके चित्रों में ग्राफिक्स क्वालिटी है और वे बहुत दिलचस्प है। उनमें आधुनिकता तथा परंपरा का एक लुभावना संयोजन है। गहरी मोटी बाह्य रेखा, मछली के आकार की बड़ी बड़ी आंखें, छोटी मुंह और नाक उनके चित्रों की अनूठी विशेषताएं हैं। ये चित्र कैनवास पर टेम्परा तकनीक से बनाया गया है। इसमें माँ की सुडौल आकृतियाँ हैं। ये आकृति है माँ की सुडौल आकृति बहुत अच्छी आकृति है। वह बाएं हाथ में बच्चे को थामे चित्र के माध्यम मध्य में बनाई गई है। तो बच्चों को थामे हुए चित्र के मध्य में बनाई गई है। आकृतियाँ पूर्णतः संतुलित है। दाएं हाथ में अलता का लाल रंग लगा है तथा एक पैर तल पर रखा है। बच्चे के हाथ पैर एवं माथे पर सफ़ेद धारियों से सजा की गई है। तो सज्जा की गई है यानी सफ़ेद धारी से देखो सज्जा की गई है तो आप देख सकते हो सफ़ेद धारी से सज्जा की गई है, है ना, माथे पर, ललाट पर, गर्दन पर। और ये देखो मछली के आकार की इसकी आंखें हैं, है ना, माता माँ की आंखें जो है मछली के आकार की बनाई गई है। तो इस तरह से यहाँ पर बताया गया है। अब इससे संबंधित चित्र है कि जोमिनी राय के जन्म स्थान का नाम बताइए, तो आपको जन्म स्थान का नाम सबका याद रखना बलतौर में बताया गया था। जोमिनी राय ने पारंपरिक तकनीक का प्रयोग किया, तो जो भी इनकी ग्रामीण जीवन शैली थी उसी का उन्होंने प्रयोग किया है। तो माध्यम क्या था, वो जो है जल रंग, तेल रंग का प्रयोग करते हैं, कैनवास के ऊपर तेल रंग का प्रयोग करते थे। अब यह है अमृता शेरगिल। तो देखो अमृता शेरगिल के बारे में जो है हम हम अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वरना ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, क्योंकि चैप्टर बड़ा है। तो अमृता शेरगिल ने कौन से चित्र बनाए, उनका सामान्य विवरण है, वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।